हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको idioms करवाने वाला हूँ। मैंने अभी तक लगभग पाँच पार्ट बना दिए हैं idioms के, तो ये आपका उसी के सिलसिले में ये पार्ट सिक्स आपका ये वीडियो होने वाला है। अगर आपने वो पांचों पार्ट नहीं देखे हैं, सबसे पहले आप जाके वो देखो। मैंने लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और मैंने कमेंट बॉक्स में भी डाल दिया है, सो that आपको आसानी होगी वीडियो को सर्च करने में। अगर आपको फिर भी ना मिले तो आप एक काम करो, मेरे चैनल को विजिट करो और वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट बना हुआ है, इंग्लिश वोकेबलरी, इंग्लिश idioms सारे का बना हुआ है, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। ठीक है, तो अगर आप नए हैं तो भी चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। तो जो सबसे पहला आपका वर्ड है that is foaming at the mouth. क्या इसे कहा जाएगा? Foaming at the mouth. इसका मतलब ये हुआ बहुत ही गुस्से में, वेरी एंग्री। मतलब इस उस पर्सन के लिए ये idioms यूज किया जाता है। कोई अगर पर्सन काफ़ी गुस्सा में है तो उसके लिए मैं क्या यूज करूँगा? Foaming एट द माउथ. इसीलिए मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, वेरी एंग्री, बहुत ही वो पर्सन गुस्से में है। ठीक है, इसीलिए मैं इसे क्या कहूँगा, फोमिंग एट द माउथ, मतलब वेरी एंग्री। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्या है idiom, back on one's foot. Back on one's foot, इसका मतलब ये होता है आप फिर से जीत गए, सक्सेसफुल अगेन। मैं आपको बताता हूँ एक बात आपको। फॉर एग्जाम्पल आप क्रिकेट खेलते हो, ठीक है, या सचिन तेंदुलकर क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है, अगर वो उसने एक वर्ल्ड कप, सचिन तेंदुलकर ने वर्ल्ड कप जीती थी, आ, या महेंद्र सिंह धोनी ने वह वर्ल्ड कप जीती, अगर वो फिर से नेक्स्ट टाइम अगर फिर से वो वर्ल्ड कप अगर जीत जाते तो फिर क्या होता? तो वहाँ पे हम ये क्या यूज कर सकते थे, बैक ऑन वंस फुट। ठीक है, तो इसका मतलब वो फिर से जीत गए, बट ऐसा हुआ नहीं। ठीक है, हुआ नहीं, बट वहाँ पे आप यूज कर सकते। अगर महेंद्र सिंह धोनी अगर फिर से उस उनके लीडरशिप में अगेन हम लोग अगर वर्ल्ड कप जीत जाते तो फिर वो क्या होता आपका, back on one's foot again. ठीक है, तो यहाँ पर सक्सेसफुल फिर से होते। ठीक है, मान कर चलो आप एक एग्जामिनेशन आपने दिया है, फॉर एग्जांपल आपने डीआरडीओ का एग्जामिनेशन दिया, सेप्टम जो टेन वाला हुआ था आपने वो एग्जामिनेशन दिया, अगर आप वो पास कर जाते हो, ठीक है, और आपका वहाँ पे जॉब भी लग गया, फिर अगेन एक एग्जामिनेशन और हुई SSC CGL वाली, आपने फिर से आप वो पास कर गए, आप तो ऑलरेडी सर्विस में हो, फिर भी आप उसको पास कर जाए, तो इसका मतलब क्या हो गया, back on one's foot again.
ठीक है, इसका मतलब फिर से आप पास कर गए, फिर से आप सक्सेसफुल हो गए। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग यूज कर सकते हैं। फिर make a living, make a living का मतलब सीधा है कि जीवन यापन करना, है ना। मेक अ लिविंग मतलब जीवन यापन करना अच्छे तरीके से। तो इसका मतलब क्या है कि आपके पास इतना हैंड टू माउथ एग्जिस्टेंस होना चाहिए। क्या मतलब हैंड टू माउथ एग्जिस्टेंस होना चाहिए कि आप अपने परिवार की अच्छे तरीके से देखभाल कर सको। ठीक है, इतना आप अर्न करो जितना आपको आप अच्छे तरीके से अपने घर को देख पाओ। ठीक है, to earn money enough for things you need. ठीक है, अब मान कर चलो आप घर पे हो, आ, आपका आ, जो आपके छोटे भाई है या फिर छोटी बहन है, उसको अगर किंडर जॉय खाने का मन है, आपको पता ही है ना किंडर जॉय जो है वो काफ़ी अच्छा है और छोटे बच्चों में वो काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय है। ठीक है, तो अगर कोई भी बच्चा अगर मार्केट जाएगा ना, अगर उसको किंडर जॉय किंडर जॉय अगर दिख गया ना, तो सबसे पहले वो किंडर जॉय ही खरीदेगा। अदर चीज़ से उसे कोई मतलब नहीं। अगर उसने किंडर जॉय देख लिया तो सबसे पहले उसको किंडर जॉय ही खरीदना है। और अगर किसी पेरेंट्स के पास अगर पैसे नहीं होंगे तो वो क्या करेंगे, अपने बेटे या फिर अपने आपके अगर अपने भाई के साथ जा रहे हो तो आप उसकी भाई क्या करेगा, अपनी बहन, छोटी बहन को डांट देगा, नहीं मैं तुम्हें नहीं दिलाऊंगा बाबू, बाद में दिला देंगे। तो यही होता है, अगर आपके पैसे आपके पास हैं तो आप एक अच्छा चीज़ अफोर्ड कर सकते हो। आप अपने, आप अपने पेरेंट्स को घर दे सकते हो, आईफोन खरीद के दे सकते हो। अगर आपके पास पैसे ही नहीं हुए तो आप क्या फिर कर सकते हो, कुछ नहीं। तो वही है, मेक अ लिविंग का मतलब ये हुआ to earn enough money for things you need. ठीक है, आपको जो ज़रूरत है आप उतने ही उसके हिसाब से आप पैसे आप कमा लेते हो, अपना आप जीवन यापन अच्छे तरीके से कर सकते हो। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, मेक अ लिविंग। उसके बाद क्या, ring a bell. Ring a bell, bell का मतलब जानते हो ना, घंटी। तो रिंग अ बेल का मतलब क्या, घंटी बजाना। अब एक बात ये बताओ, घंटी बजाने से मतलब क्या होता है? घंटी बजाने, अगर आप मानकर चलो आप स्कूल में जाते थे जिस टाइम पर, आप एक छोटे बच्चे थे जिस टाइम पे आप स्कूल जाते थे, तो वहाँ पे क्या होता था, घंटी लगता था, है ना, घंटी लगता था। या फिर आप कॉलेज में भी आप अगर जाते हो, अगर आपने कॉलेज कंप्लीट भी कर ली तो वहाँ पर भी पीरियड, एक पीरियड ख़त्म होती है तो दूसरी पीरियड की घंटी लगती है। तो इसका मतलब क्या, आपको वो रिमाइंड कराते हैं कि भाई तुम्हारा ये वाला पीरियड ख़त्म हो गया है, अब नेक्स्ट पीरियड क्या होने वाला है, स्टार्ट होने वाला है। इसका मतलब ये है कि वो आपको रिमाइंड करवा रहे हैं कि भाई ये पीरियड ख़त्म हो गया, दूसरा पीरियड स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, उसका मतलब वही हुआ, रिमाइंड समवन और सम समथिंग और समवन। मान कर चलो कि आपको मार्केट जाना था, आपको छः बजे शाम में आपको आपको इवनिंग में सिक्स ओ क्लॉक इवनिंग में आपको मार्केट जाना था। तो आपकी मम्मी आपको याद दिला रही है कि बेटा जाओ, तुम्हें मार्केट जानी है ना, तो इसलिए अब रेडी हो जाओ, मार्केट जाओ। इसका मतलब क्या? Ringing a bell, ring a bell. समझ में आया आपको ये बात? तो यही है इसका मतलब, रिमाइंड समवन और समथिंग, और फिर समवन या फिर किसी को किसी की याद दिलाना। मान कर चलो आज वैलेंटाइंस डे का, आज वैलेंटाइंस डे है, ठीक है, आज वैलेंटाइंस डे है और आपकी जो गर्लफ्रेंड है आपको पता ही नहीं, और आप सोए हैं, आपको पता ही नहीं कि आज अपनी गर्लफ्रेंड को मेरे को जाके रोज़ देना है, उसे पार्टी देनी है। तो अचानक आपका फ्रेंड आता है तो आपको वो रिमाइंड कराता है कि भाई आज तो फोर्टीन ऑफ फरवरी है, क्योंकि जो सरकारी नौकरी वाले स्टूडेंट होते हैं उनको तो दिन पता ही नहीं चलता कि कब वो दिन बीत जाते हैं। उनके लिए फोर्टीन फरवरी भी वैसा ही है जैसा उनके लिए एक जनवरी, उससे उनको कोई मतलब नहीं, चाहे फोर्टीन फरवरी हो चाहे फिफ्टीन फरवरी हो, कोई मतलब नहीं। जो सरकारी नौकरी वाले स्टूडेंट होते हैं उसके लिए ये सब कोई दिन मैटर नहीं करता है, ठीक है। तो अब उसका फ्रेंड उसको फ़ोन करके बोला उस लड़के को कि भाई तुमको अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने जाना है ना, आज फोर्टीन फरवरी है ना, तो इसीलिए जल्दी जाके मिलने जाओ, वो तुम्हारा वेट कर रही होगी। तो इसका मतलब क्या है, रिंग अ बेल। आपका फ्रेंड आपको याद दिला रहा है कि भाई अपनी गर्लफ्रेंड से तू जाके मिल ले, क्योंकि यार फोर्टीन फरवरी है, वैलेंटाइंस डे है, ठीक है। तो ये इसका मतलब होता है। Kick someone when they are down, इसका मतलब क्या हुआ मैं आपको बताता हूं, पहले फिर से आप एक बार पढ़ो इसको। Kick someone when they are down, मान कर चलो कि आप बहुत ही पथेटिक कंडीशन में, बहुत ही मुसीबत में फंसे हुए हो, ठीक है, और आपका जो फ्रेंड है या फिर आपके जो दुश्मन है ना, आपको और ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, आपको और ज़्यादा मतलब टॉन्ट मार रहे हैं और आपको परेशान कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या, एक तो आपके साथ डिफ़िकल्टी ऑलरेडी है, आप खुद ही ग्रैपल कर रहे हो बहुत ही कठिन परि-, परिस्थितियों से, और आपके पेरेंट्स या फिर रिलेटिव आपको कुछ और ताना सुना रहे हैं और आपको अगर परेशान कर रहे हैं, तो आप क्या है, आप और डिफ़िकल्टी में जा रहे हो, ठीक है। तो यही इसका मतलब हुआ kick someone when they are down to cause further trouble to someone already in a difficult position. आप ऑलरेडी डिफिकल्ट पोजीशन में हो, आप एग्जामिनेशन क्रैक नहीं कर पा रहे हो, ऊपर से आपको और ताना मिल रहा है, ये हो रहा है आपके साथ, वो हो रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया, kick someone when they are down.
ठीक है, तो ये आपके टोटल पाँच ऐसे idioms थे जो प्रीवियस ईयर में आए हुए थे और मैंने आपको करवा दिया। मैं यहाँ पे वही सारे क्वेश्चन उठा रहा हूँ जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में आए हुए हैं और जिसकी आने की संभावना ज़्यादा होती है। ठीक है, वो सारे क्वेश्चन मैं यहाँ पे लेके आ रहा हूँ सो that आपका एकदम होलिस्टिक डेवलपमेंट हो सके। ठीक है, क्योंकि प्रीवियस ईयर आपके लिए एक बैकबोन है और वो मेजर कंपोनेंट सिक्योर करते हैं। ठीक है, अगर आप प्रीवियस ईयर करके एक तरीके से चले जाओगे ना तो आपको बूस्ट मिलेगी। ठीक है, आपको मोमेंटस मिलेगा कि हाँ भाई मैंने आज कुछ किया है, और आपको एक काइंड ऑफ अंडरस्टैंडिंग, आपको स्ट्रेंथ मिलेगा कि हाँ I can do this, I can crack this job. इसीलिए मैं प्रीवियस ईयर, ईयर वाले क्वेश्चन ले रहा हूँ सो that आपको एक अंडरस्टैंडिंग मिल सके ना कि आखिर क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं बहुत मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाता हूँ। आपको समझ में नहीं आता होगा, एक एक वीडियो बनाने में हालत ख़राब हो जाती है। ठीक है, तो आप सपोर्ट करते रहोगे तभी तो एक नया यूट्यूबर आपके लिए एक अच्छा तरीका, अच्छा कंटेंट ले आएगा। भाई यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल हैं, लेकिन अच्छे कंटेंट वाले काफ़ी कम मिलेंगे आपको। ठीक है, तो अगर आपको अच्छा कंटेंट समझना है और समझ के पढ़ाई करनी है तो आप सब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर आपको रट के ही बस पढ़ना है तो आप, आपका मन है मत करो सब्सक्राइब, कोई मतलब नहीं, आपको जिस जैसा करना है वैसा करो। लेकिन अगर आपको समझ के पढ़ना है तो भाई चैनल सब्सक्राइब आप कर सकते हो। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।